स्कूल के टीचर को पढ़ाना नहीं आता, नहीं पढ़ाते, तो क्यों हम स्कूल हैं चलाते, पढ़ने वाले कम और पढ़ाने वाले हो गए जादा, तो बंद करो स्कूल, क्यों खर्चा करो फिजूल, पर पहला प्रयास करो सुधार का, अच्छी ट्रेनिंग और पढ़ाने मे निखार का, सिक्षा के इस्तर में जैसे ही सुधार आएगा, निराशा का बादल अपने आप छट जाएगा, छात्रों और सिक्षक दोनों का हो आंकलन, और आंकनों का हो विधिवत संकलन, उसका विज्ञानिक विशलेशन कर उसमें करें सुधार, हमें ज्ञान के साथ संसकार, रावन नहीं, राम करो तैयार, जो विपरीत परिस्थिती में भी न माने हार, सारी प्रकृति से करें समवाद, उसे मानव धर्म हो याद, हमेशा रखें मर्यादा का ध्यान, चाहे बाणों से समुद्र सुखाने का हो ग्यान, पूरे संस्थाग धाचे को इस तरह क करो तैयार की स्वयम सिक्षा की उप्योगिता का करें ध्यान और विचार, हर बदलाव को आकलन के साथ अपनाएं और भारत की सिक्षा के स्तर को उचा उठाएं, यह छेत्र ही भारत को सबसे प्यारा, क्योंकि कभी विश्व गुरू का स्थान था हमारा, हमारा ताकत से किस को डराने में नहीं विश्वास, उसमें नर से नारायंड तक हो सकता है विकास, इस विकास को करो साकार, वरना शक्ती संग्रह और अग्यान से मच जाएगी मार मार, च्छा जाएगा दुनिया में अंदकार, हमें सिक्षा से उन्नत करना है संसार, बढ़ाना है मानव के नफरत ने हमें दिया है आपस में बांट, रोज हो रहा दुनिया को खत्म करने का प्रयास, खत्म हो चुका आपस में विश्वास, धर्ती कागच पर बट गई, विश्वास की डोर जगह जगह से कट गई, जो धर्ती पर दिखती नहीं, रेखा उसके प्रती, बड़ा जड रत्व है गहरा, सबने अपनी अपनी सीमाओं पर लगा रखा है पहरा, ज्यान ही इस पहरे को कर सकता पार, इसलिए हमें अपनी सिक्षा विवस्था को करना है तैयार सुधार, उपर वाला भी आज दुनिया को बचाने के लिए कर रहा हमारा इंतजार, कर रहा हमारा किट